तो hello friends, cook with Manoj channel में सब फ्रेंड का स्वागत है। फ्रेंड्स, तो मैं बहुत अच्छा एक रेसिपी लेकर आया हूँ, वेजिटेबल सूप्स। तो ये बहुत झटपट इजी बन जाता है, इसमें कुछ नहीं करना होता है, नहीं तो इसको कुकर में बॉईल करना है और नहीं तो इसको छानना है, नहीं तो इसको अच्छे से पकाना है। ये मशीन में ही हो जाएगा और ये बहुत ईजी है और सिंपल है। मैं इस मशीन में, सूप मेकर में आज मैं सूप बनाने वाला हूँ। तो ये वीडियो में बने रहिए, मैं कैसे इसको शेयर किया हूँ और कितनी हेल्दी और टेस्टी है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमें वेजिटेबल सूप बनाने के लिए हमें वेजिटेबल जो चाहिए मैंने रख रखा है। तो एक देखिए आधी लौकी का टुकड़ा मैंने रख लिया, इसको छील लिया है, और एक गाजर, इसको भी मैंने छील लिया है। आपके पास जो भी गाजर हो ले सकते हैं। ये मेरे पास येलो था अवेलेबल। और ये तीन टमाटर मीडियम साइज़ का, एक प्याज मीडियम साइज़ का, और इसमें तीन पीस लहसुन का पीस है और एक अदरक का टुकड़ा है, ये मैंने छील के रखा है। और इसमें ये मैं ऐसा सूप बनाने वाला हूँ जिसमें ना तो मैं इसको छानने वाला हूँ, नहीं तो मैं इसको बॉईल करने वाला हूँ। डायरेक्टली मैं मशीन में डालूंगा और सभी एक बार में रेडी हो जाएगा, उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो पहले मैं इनको थोड़ा टुकड़ा कर देता हूँ, क्योंकि डायरेक्ट मशीन में नहीं डाल सकते, क्योंकि मैं कुकर में यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं मशीन में कर रहा हूँ, फिलिप्स कंपनी का मशीन में। तो मैं इसे छोटा छोटा टुकड़ा कर देता हूँ पहले। तो अभी मैं वेजिटेबल इस तरह से सब मोटे मोटे काट दिए मैंने, सभी इकट्ठे एक साथ काट दिए। तो अब मैं लेता हूँ सूप मेकर। ये सूप मेकर है, इसमें में मैं बनाने वाला हूँ। तो इसी में सभी मैं ऐड कर देता हूँ। और इसमें देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैक्सिमम और मिनिमम, यहाँ एक लाइन बनी हुई है आपको इस जगह पे, तो इससे ज़्यादा हमें नहीं भरने हैं इसमें, तो मैक्सिमम ही अपने को रखने हैं इसमें, जितनी भी वेजिटेबल है, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। तो मैं इसमें सब इकट्ठा, जैसे मैं प्याज काटा था, लौकी काटा था, टमाटर, गाजर, लहसुन, अदरक, सभी इसमें ऐड करने हैं। तो अभी मैंने वेजिटेबल ऐड कर दिया। तो इसमें मैं अब इसमें ऐड करूँगा एक छोटी चम्मच शक्कर। ये स्वीटनेस के लिए नहीं है, ये केवल बैलेंस बनाता है सूप का, क्योंकि इसमें थोड़ी सी कड़वाहटपन होती है चीज़ों में। साथ ही ऐड करेंगे आठ दस काली मिर्च के पीसेस, ब्लैक पेपर और एक छोटी चम्मच अजवाइन। ज़्यादा नहीं डालना, वो कड़वापन होता है, इसलिए एक छोटी चम्मच इसमें ऐड कर सकते हैं। और साथ में टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट। इसमें कुछ, इस पर बहुत झटपट होता है, इसमें कुछ करना नहीं होता ज़्यादा, बहुत जल्दी हो जाता है ये। अब इसमें वाटर ऐड करेंगे, तो वाटर इतना ही ऐड करना है जितना ये मिनिमम मैक्सिमम होनी है, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। लाइनिंग बना हुआ है तो ये मैक्सिमम के पास ये वाटर आ गया। अब इसमें नहीं डालना वाटर। अब इसमें ढक्कन लगाते हैं। अब इसमें ढक्कन लगाते हैं, तो ये इसका ढक्कन है, ये इसमें फिट कर दिया।
तो इसमें एक सेट करना होता है कि आपको क्या चाहिए, तो मुझे इस वाले पे सेट करना है। ये सूप का है, बाकी ये पल्प है, जूस का है, इसमें क्रश वगैरह करते हैं जो भी, बहुत इसमें मशीन बहुत काम का है ये। तो मैं इसे ऑन किया हूँ मशीन को, तो इसको सेट करना पड़ेगा। देखिए ये रेड लाइट है ना, वो घूम रहा है कि आपसे पूछ रहा है कि आपको कहाँ पे जाना है, तो मुझे इस पे जाना है। तो मैंने इस पे सेट कर दिया है और इसको स्टार्ट बटन है, तो अब इसको मैं दबा दूंगा और ये सूप बनेगा। तो इसमें एक सीटी आता है, बजता है, तब हमारा सूप रेडी हो जाएगा। तो इसको मैं ऑन कर देता हूँ। अब ये अपना ये प्रोसेस शुरू कर देगा, तब तक हम वेट करते हैं। अभी ये प्रोसेस चालू कर दिया है मशीन ने, तो ये अपना ये कर रहा है, ये पकेगा तो अपने को एक सीटी बजेगा, इसमें छोटा सा साउंड होता है तो वो होगा। तब तक इसको हम पकने देते हैं। आ, को मतलब इसको मैंने बंद कर चालू करके छोड़ दिया था, तो ये ज़्यादा नहीं टेन मिनट्स में ये रेडी हो गया था, क्योंकि इसमें ये रेड लाइट था, यहाँ पे जल रहा था, वो यहाँ पे साउंड आया तो मैंने बंद कर दिया। तो खोल के अब देखते हैं कि अब इसका क्या कंडीशन है। तो देखिए एकदम बन के रेडी है। तो ये देख सकते हैं, ना तो इसको छानना था, नहीं तो इसको पकाना था, ये में कर दिया तो इसमें ये बॉयल भी हो गया, मतलब पूरा एकदम बारीक भी हो गया। इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत अगर आपको लगे कि गाढ़ा है तो थोड़ा सा इसमें वाटर गर्म करके डाल सकता है कि स्वाद चेंज ना हो, बाकी अदरवाइज ये परफेक्ट है ये सूप के लिए। तो चलिए मैं एक बाउल में डाल देता हूँ इसको। तो एक मैंने एक बाउल ले, सूप बाउल ले लिया। अब इसमें मैं सूप को ऐड कर देता हूँ। देखिए कितना ज़बरदस्त खुशबू आ रहा है इसमें वेजिटेबल का सूप। इसमें ठंडी मौसम में तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद करता है, ये हेल्दी टेस्टी है, इसको आप ज़रूर करें। और इसमें थोड़ा सा धनिया एंड में डालें, क्योंकि इसमें थोड़ा धनिया ज़रूरी होता है क्योंकि उसका टेस्ट अलग आता है। और इसमें थोड़ा सा एक बटर का टुकड़ा भी डाल देंगे, इससे तो लाजवाब है इसका तो एकदम कहिए चार चांद लग जाते हैं इसके टेस्ट में। तो ये आपको रेसिपी कैसे लगा हमें ज़रूर बताएं, लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो देखने धन्यवाद।